वेल, बच्चों फाइनली आज सुप्रीम कोर्ट ने अपना जजमेंट पास कर दिया है। रीनीट को लेकर क्या जो पेपर लीक हुआ था, पेपर को रिकंडक्ट करवाना चाहिए कि नहीं करवाना चाहिए, एक बहुत ही सॉलिड डिसीजन यहाँ पे दिया था। ये सेम बात मैंने आपको चार दिन पहले ही बोला था आपको, और वही बात सुप्रीम कोर्ट ने भी बोला, और यही बात आने वाले कुछ दिनों में पटना हाईकोर्ट भी यही जजमेंट पास करने वाली है जी। तो वंशिका यादव करके पिटिशनर थे जिन्होंने ये बोला था कि पेपर आपका पटना में लीक हुआ था, बिहार में पेपर लीक हुआ था, यहाँ पे इतने लोग अरेस्ट किए गए थे और हम चाहते हैं कि पेपर को रिकंडक्ट करवाया जाए और रिजल्ट को हॉल्ट पे डाल दिया जाए, मतलब किसी का भी रिजल्ट नहीं आना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने एक फाइनल आज डिसीजन क्या कर दिया है जी, उन्होंने ये बोला कि भैया हम जो रिजल्ट के ऊपर है ना कोई भी स्टे नहीं लगाएंगे, एनटीए अपना रिजल्ट रिलीज करेगा और जो पेपर लीक हुआ है ना वो पूरा ऑल ओवर इंडिया रिलीज आपका लीक नहीं हुआ है, पेपर लीक हुआ है एक पर्टिकुलर डिवीजन में लीक हुआ है और जहां पे जितने भी एक्यूज थे उनको डिटेन भी कर लिया गया है बिहार पुलिस के द्वारा, वो सब यहाँ पे प्रॉपरली मेंशन्ड है। तो एनटीए को जो स्टे लग, बोला गया था कि स्टे लगा दिया जाए, रिजल्ट नहीं आना चाहिए और पेपर को वापस से कंडक्ट कराया जाए। वंशिका यादव करके जो पिटिशनर थी उन्होंने ग्राउंड भी दिया था 2015 वाले केस का कि जहां पे सुप्रीम कोर्ट ने ये जजमेंट पास किया था कि पेपर को चार हफ्तों के अंदर कंडक्ट कराना है, तो उन्होंने वही जजमेंट वही पॉइंट के ऊपर उन्होंने इस चीज को उठाया था। बट सुप्रीम कोर्ट ने उन्होंने क्या बोला कि रिजल्ट के ऊपर कोई भी स्टे नहीं लगाएंगे और इस मैटर को और अच्छे से हम लोग समझेंगे, because अभी भी ना बिहार की जो पुलिस है, जो ईओयू है, वो अभी इन्वेस्टिगेशन कर ही रही है कि इसमें और कितने लोग हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला है ना कि समर ब्रेक के बाद, समर ब्रेक के बाद वापस से इस केस को लिया जाएगा, but can not, can not stay the result of the all India examination. यहाँ पे लाखों बच्चों का भविष्य यहाँ पे जा, जांचा जा रहा है जी। वही मैंने आपको उस दिन बात बोली थी ना कि as per the Bihar government यहाँ पे 35 लोग इन्वॉल्व थे paper leak in the Bihar, और 35 लोग के वजह से 25 लाख बच्चे अफेक्ट नहीं होने चाहिए। उसी को ग्राउंड रखते हुए यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने स्टे के जो पिटीशन था उसको उन्होंने खारिज किया हुआ है बच्चों। यही पूरी बात उन्होंने अपनी पूरा इसमें दिया हुआ है। इसका मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप जाके इनके ऑफिशियल वेबसाइट पे पूरा जजमेंट भी आप लोग पढ़ सकते हो जी, ठीक है। और वहां पे यह भी ग्राउंड दिया गया था कि यूपी में पेपर कैसे बेचा गया, और इवन अभी तो इन्वेस्टिगेशन में ये भी आ रहा है कि एक बिहार का एक मेडिकल कॉलेज है वो भी इसमें इन्वॉल्व है, वहीं के जो बच्चे थे ये पेपर सॉल्व करने के लिए मतलब इन्वॉल्व थे। तो ये बात हो गई। सुप्रीम कोर्ट ने जो स्टे था फॉर रिजल्ट के लिए उसको उन्होंने डिक्लाइन कर दिया है। एनटीए को हरी झंडी दे दी गई कि भाई वो अपना रिजल्ट बाद में जो चौदह जून का जो डेडलाइन है वो लोग रिलीज करेंगे अपना, ठीक है। तो जो रीनीट वाले जो बच्चे हैं ना यार, देखो मानते हैं कि भाई चीजें गलत हुई हैं, बट गवर्नमेंट है ना इतने लार्ज स्केल पे अब इस चीज को है ना वापस से रिकंडक्ट नहीं कराएगी। अगर एक्स्ट्रा अगर प्रेशर बनता भी है ना तो पर्टिकुलर डिवीजन में पेपर रिकंडक्ट हो सकता है, बट वही है कि वहां पे जो बच्चे अच्छा स्कोर कर रहे हैं वो कहीं ना कहीं टेंशन में आ सकते हैं। तो यहाँ पे एक अच्छा डिसीजन हम कह सकते हैं सुप्रीम कोर्ट द्वारा लिया गया है कि रिजल्ट के ऊपर स्टे ना लगाकर। फिर इसके बाद अगर तुम देखोगे, हाँ देखो, तो वंशिका जी ने वही आपका पिटीशन जो है उन्होंने बताया था कि 2015 में जो हुआ था जहां पे सुप्रीम कोर्ट ने आपका जो पीएमटी का एग्जाम को ही कैंसिल करके री एग्जाम कंडक्ट करवाने को बोला गया था जी। ये पूरा केस अलग था यार, अभी वाले केस से ये पूरा अलग है आपका। ओके, इसके बाद क्या बच्चों, एजुकेशन टाइम्स में भी बोला गया है, आज एनटीए ने भी इसको फाइनल किया वहां पे। अगर तुम देखोगे तो ये आपका सत्रह तारीख का ही न्यूज है, ओके, शाम को। Okay, no re exam for NEET UG, भाई एनटीए ने कंफर्म कर दिया है। तो जो री नीट वाले जो बच्चे हैं ना भाई, कृपया अब वो उसको छोड़ दो, और अगर आपका सिलेक्शन नहीं हो रहा है इस बारी तो आप लोग यहाँ पे वापस से 25 की प्रिपरेशन शुरू कर सकते हो। रीनीट करके कोई भी एनटीए कंडक्ट नहीं कराएगा, मैंने आपको पहले ही बोला हुआ है यार। मैं देखो तुमसे सिंपैथी गेन नहीं करूंगा, fact is a fact. Examination body है ना, पागल नहीं है, उनको पता है सही क्या है गलत क्या है। पेपर लीक हुआ है उनको उन्होंने एक्सेप्ट भी किया है और वहां पे वो रिजॉल्व भी कर रहे हैं। और जितने लोग पेपर लीक में इन्वॉल्व थे ना, सभी को डिटेन किया जा रहा है। और तुमको ये लग रहा है ना कि यार सर, यार सर वो बच्चा को अगर सीट मिल गया, नहीं, नहीं पॉसिबल है। आजकल सोशल मीडिया का जमाना है, एंड यूजर तक है ना डिटेन हो सकता है, यहाँ पे पेपर किधर तक पहुंचा है वो सब कुछ पता चल सकता है। तो तुम बिल्कुल भी टेंशन मत लो भाई, ये भी कंफर्म हो गया, रीनीट अब नहीं होने वाला है, एनटीए भी नहीं करवाना, वो भी उस मूड में नहीं है। और समर ब्रेक के बाद तब तक तुम्हारा रिजल्ट आ जाएगा, काउंसलिंग शुरू हो जाएगा जी। और ये फिर बाद में नो ग्राउंड पर ये तुम्हारा पिटीशन भी बाद में कैंसिल हो जाएगा, और मतलब इसमें कुछ इन्वॉल्वमेंट भी आपका गवर्नमेंट का नहीं रहेगा। अगर आप नीट 25 की प्रिपरेशन कर रहे हैं, अगर आप सोच रहे हो ड्रॉप लेने के लिए, हमारी ऑलरेडी बैचेस बच्चों 20 तारीख से शुरू होने वाली है। ओके, फिनिक्स बैच जहां पे ड्रॉपर्स के लिए पूरा बनाया गया है। मैं तो वो बच्चों कह रहा हूँ कि तुम पार्शियल ड्रॉप भी ले सकते हो अगर नंबर तुम्हारे कम आ रहे हैं तो। तो पार्शियल ड्रॉप के हिसाब से पूरा का पूरा इस बैच को डिजाइन किया गया है। फिनिक्स बैच को आप एनरोल कर सकते हैं, जो इसका प्राइसिंग सिर्फ फाइव ट्रिपल नाइन है और ये आपका 20 तारीख को प्राइस हाइक हो जाएगा। तो 20 तारीख से पहले अगर आप बाय करते हैं by using code biology live, तो आप सीधा मेरे मेंटोरशिप में आ जाओगे। कुछ भी दिक्कत होगा I be the responsible person जो कि तुमको गाइड करेगा जी। ओके, ठीक है, यहाँ पर आपको अनअकैडमी प्लस और आइकॉनिक दोनों आपको मिलेगा। अनअकैडमी प्लस फाइव ट्रिपल नाइन में मिलेगा, आइकॉनिक आपको फोर्टीन ट्रिपल नाइन में मिलेगा। ओके, तो आइकॉनिक में क्या है कि आपको एक मेंटोर मिलेगा, आपके नोट्स के आपको हार्ड कॉपी मिलते हैं, और NEET UG आपको एश्योर मिलता है कि अगर किसी कारण से अगर सिलेक्शन नहीं हुआ तो अनअकैडमी आपको एक साल की सब्सक्रिप्शन फ्री में दिलाएगी बच्चों। ठीक है, एक ये बात हो गई। और अगर आप अनअकैडमी प्लस, अगर आप ऑफलाइन सेंटर पे जाके एडमिशन लेना चाहते हैं तो 35% ऑफ इज गोइंग ऑन, आप जाके वहां पर भी अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, मतलब बैचेस में आप एनरोल कर सकते हैं। बस आप बायोलॉजी लाइव ये कोड बता दीजिएगा तो आपको ऑफलाइन सेंटर में 35% ऑफ मिल जाएगा। कुछ भी दिक्कत है do let us in the comment section. मिलते हैं आपको अगले वीडियोस में, अभी के लिए बस इतना ही। थैंक यू, जय हिंद, बाय बाय।